असलाम अलेकूम मैं हो फाहीम खान नेशल सेविंग के अपडेट ट्राइविट बैंकों के अपडेट बजट सरकारी मराजबिन की तनखा पैंशेन ईयू बी आई के अपडेट के साथ आप लोग अपडेट में हासिर हैं रिक्वेस्ट आप टोक से यही है अगर आप हमारे च जादा फायदा हासिल कर सके आज की जो हमारी वीडियो है वो बहबूत सेविंग सर्टिफिकेट से रिलेटेड है ठीक है और आज जिस पे हम बात करेंगे वह जनाब एक तो बहबूत सेविंग सर्टिफिकेट के अपडेट के हवाले से दूसरा जनाब बहबूत पे क्या हम compound profit हासिल कर सकते हैं बिल्कुल हासिल कर सकते हैं और तीसा जनाब compound profit के बाद जो है बहबूत का मुनाफ़ा क्या बनेगा या क्या होगा ठीक है तो इन तीन टोपिक पे हैं आज की वीडियो है हमारी अच्छे यहां पे एक चीज़ मैं add कर दूँ आप लोगे साथ की जनाब जबसे interest rate में कमी हुई 22% से 20.50% हुआ और साथ ही साथ जो है वजीर खजाना महमत और अनजेब खान साबने यह गया है कि जनाब हम interest rate में और कमी करेंगे पाकिसाथ की महीशत के लिए आसे तो बहुत अच्छी न्यूज़ है बहुत great न्यूज़ है कि महंगाई में जो एक तुफान चला महंगाई का उसमें बहुत तेई से कमी आएगी यह महंगाई का तुफान आया है इसलिए था कि जनाब interest rate में इजाफा हो गया था अगर्चे बैंकों का profit बढ़ा था लेकिन दूसी तरब महंगाई में बहुत जादा इजाफा हो गया था जैसे जैसे interest rate कम होता जाएगा वैसे वैसे महंगाई में कमी आती जाएगी लेकिन दूसी तरब जनाब यह है कि जैसी interest rate में कमी वाखा होई है 20.50% वा 20% से और मजीद कम होगा लोगों का interest जो है वो कौमी बचात की तरफ नेशल सेविंग की तरफ दुबारा आ गया है मतलब लोग अब प्राइवेट बैंकों के बजाए जो है वो नेशल सेविंग की स्कीमों का पूछते हैं बहबूत सेविंग सर्टिफिकेट का पुछते हैं वनना अभी महीने दो महीने पहले जो है वो सब माइक्रो फाइनस बैंक का और प्र प्राइवेट बैंकों का पूछ जो होते थे कि जो माइक्रो फाइनस बैंक का बता दे और खुशाली मैकल फैननस बैंक का बता दे, HBL का बता दे, HBL इस्लामिक का बता दे, MCB, UBL, अलाइड, बैंग अलबी, बैंग अलफरा, मुखतली बैंकों के बारे में इन्फरमिशन लोग पूछते थे, TTR का बता दे, सेविंग इंकॉंट का बना दे, ठीक है, किसमें इंव हमारे पास, वो आते हैं जनाब, नेशल सेविंग के कौनसी स्कीमों में इंवेस्मेंट करें, बहबूत की क्या अपडेट है, शॉर्ट टम सेविंग सर्टिफिकेट की अपडेट है, सर्वाइसलामिक सेविंग इंकॉंट के बारे में तो हमेशा से पूछा जारा जब से इ इंवेस्मेंट करनी हैं बैंकों में तो आपको अभी से तैयारी करनी पड़ेगे, क्यूंकि आने वाले दिनों में इंटरस्टेट और कम होगा, मतलब प्रॉफिट और ज्यादा कम होगा, प्राइविट बैंकों का भी, माइक्रो फाइनस बैंक का भी, और नेशनल कि इसकीमों का भी, ठीक है, वीडियो की तरह वापस आते हैं जरब, सबसे बहले बात करते हैं, कमपाउंड प्रॉफिट होता क्या है, लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं, ज्यादा कमपाउंड प्रॉफिट होता क्या है, और जो लोग जानते हैं, जिनको पता चल गए जो लोग compound profit ले चुके हैं वो फिर ये कहते ख़र inflation के बाद बता है complete details बता है हमें compound profit का बता है compound profit जएे इसलिके o दूसरे बेंकों ने लोग को compound profit प्रॉफित के बारे में या effective interest rate के बारे में बताना शुरू किया लोग जो है वो कहते हैं न दिवानापन जैसा हो गया compound profit के बारे में तो compound profit होता गया जनाब suppose कर लें कि आपने किसी बैंक में जो है वो 10 लाख रुपे जमा करवाएं ठीके और 10 लाख रुपे जमा करवाएं ठीके एक मेंने कि बात किया हो था जनाब पंदराजार रुपे का स्वफ़ profit आता है आपने कुछ निगा न प्रॉफिट भी अकॉण में रहने दे अगले मेंने किया हो जनाब फिर पंदराजार का प्रॉफिट आएगा और पिछले महीने जो 15,000 रुपए आपका प्रॉफिट आए था जो अकॉंड मही रहने दिया आपने उस पे भी प्रॉफिट आएगा इस महीने के पंदराजार को भी अकॉंड में रहने दे अगले महीने क्या होगा जनाब फिर पंदराजार को प्रॉफिट आएगा और पहले महीने के जो पंदराजार अपने अकॉंड में रहने दिया था प्रॉफिट उस पे फिर प्रॉफिट आएगा पिछले महीने जो आप ने पंदराजार रुपए अकॉड में रहने दिया था उस पे भी प्रॉफिट आएगा इस मेहने के जो प्रॉफिट है पंदराजार रुपए वो भी अकॉड में रहने दे इस तरह आप देखेंगे इस तरह प्रॉफिट को रहने देंगे अकॉड में तो छे मेने बाद वो तक्रबन 11,00 रुपए हो चुकि हर मईने प्रॉफिट आ रहा है, वो भी account में प्रॉफिट आ रहा है, उस पर प्रॉफिट आ रहा है, और एक साल के बाद देखेंगे जनाब, जो आपके 10,00 रुपए की amount थी, वो जाये 12,00 रुपए तक महूँच गई, ठीक है, क्योंकि हर महीने प्रॉफिट आ रहा है प्रॉफिट आ रहा है उस पर प्रॉफिट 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 आ रहा है तो हर महीने का प्रॉफिट भी आ रहा है अकॉर्फिट प्रॉफिट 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 आता रहएगा, तीसरे महίνदे का जो आपने 15,000 रुबे र हाट में रहने दिये था प्रोफिट, उस पर अगले 9 महेने तक प्रोफिट आता रहएगा, मतलapp जब आप उसकी calculation करेंगे कि भाई साल में मुझे कितना profit मिला तो पता ही चलेगा कि जो आपका profit rate था उसमें तकबन 2% का इजाफा हो गया इसे हो कहता है compound profit मतलब एक साल तक ना आप principal amount को touch करेंगे और ना ही profit को touch करेंगे profit को भी account में रहने देना है और जो आपका principal है उसको भी रहने दे अगर कोई TDR है तो आपने करना यह होगा जनाब जो उसका profit आया TDR का उसका भी आपने TDR book करवा लेना है ठीक है तो क्या होगा पूरा एक साल के बाद जो है वो तकबन 2% profit में इजाफा हो जाएगा इसी तरह हम जो है वो भभू सेविंग सार्टिफिरिट में भी compound profit हासिल कर सकते है अचा इस screen पे जो हम मौझूद है national saving की website पे मौझूद है और यहां मैं आपको दिखा दूँ कि ये investment limit की बात करें ठीक है investment limit open करूँ अगर जड़ा मैं investment limit ठीक है तो investment limit क्या है minimum 5000 ठीक है और maximum वो 75 लाग रुप है और अगर jointly अप लेते हैं तो जनाब 1.5 लाग रुप है की limited ठीक है individual मतलब एक बंदा कोई शक्स लेगा बहबूत वो 75 लाग तक ले सकता jointly डेर कोड ले सकता 75 लाग और 1.5 लाग की वीडियो मैंने बनाई की डेर कोड रुप है किस तरह आप इंवेस्ट कर सकते हैं इसकी complete वीडियो मौझूद बहरा कम से कम investment कितना 5000 मतलब यह कि अगर आपका profit 5000 का आता है तो उस 5000 का भी आप बहबूत सेविंग सार्टिफिकेट ले सकते हैं मतलब यहां पर यह बात के लिए रोगए कि जनाब profit अगर 5000 का भी बहबूत का आ रहा है महीना का यह 10,000, 15,000, 20,000, 50,000, 25,000 तो उसको भी आप reinvest कर सकते हैं दुबारा भी बहबूत सेविंग सार्टिफिकेट ले सकते हैं कम से कम लिमिट जो है वो 5000 की बहबूत सेविंग सार्टिफिकेट की अचा बहबूत वो इसकी में जनाब जिस पे ना कोई जकात करता है ठीके नहीं tax होता है मतलब फाइलर का जो tax होता 15% और non-fाइलर का 35% वो भी नहीं होता और इस तरह उस पे withholding tax भी चार्ज नहीं होता है मतलब जो इसका gross profit होता है वो इसका net profit होता है इस किन भी आपको दिखना जनाब 15.36% का rate है मतलब साल का profit बनेगा 15,360 रुपे एक लाग पे ठीक है gross profit बनेगा मंतली 1280 रुपे अब चुके इसके फाइलर का tax 15% नहीं है अगर आप फाइलर है तो वो भी 0 है जकात भी 0 है, withholding tax भी 0 है मतलब जो gross profit है 1280 रुपे वो ही इसका net profit है इसी तरह non-fाइलर की बात करेंगे जनाब तो वही rate है 15.36% ठीक है, साल का मनाफ़ा बनना है 15,360 रुपे अगर आप बहबूत में इन्वेस्मेंट करते हैं तो फाइलर हो, non-fाइलर हो आप जकात हो या फिर विदोड़िंटेक्स है कुछ भी चार्ज नहीं होना जनाब जो आपका gross profit होगा वो ही आपका net profit होगा और currently जो rate है वो 1280 रुपे के इसाब से एक लाग पर आपको profit मिल रहा है ठीक है अब compound profit के बाद क्या होगा बेसिकली वीडियो में हमाने ये देखना है कि compound profit के बाद क्या होता है 15.36 का जो rate है जनाब वो पहुँच जाएगा 17.36% पर ठीक है मतलब साल का profit होगा 17,360 रुपे मतली gross profit होगा 1447 रुपे अच्छा किलियर मैंने आप वो कर दिया compound profit आप किस तरह हासिल कर सकते है मतलब अगर आपने कोई 5,000,000 रुबे भी बहबूत में investment किया हुआ है तो आपको profit कितना मिलेगा ये 10,000,000 रुबे भी आपने investment किया अगर 5,000,000 तो तक्वण कितना मिलेगा 7,000,000 रुबे मिलेगा और अगर 10,000,000 तो तक्वण 13,000,000 रुबे मिलेगा मतलब 5,000,000 और 10,000 कि आप investment कर सकते है ठीक है वो तरीका मैंने बता दिया कम से कम limit जो है वो 5,000 की 5,000 से investment कर सकते है तो 10,000, 20,000, 25,000, 50,000 आप बहबूत में investment करते जाए अच्छा इसकीन पर मैं आपको दिखा दू कि compound के profit के बाद क्या होता जैसे कि मैंने अपने वीडियो में बताया आप लोगों को rate हो जाएगा 17,36% मतलब साल का profit बन जाएगा 1,00,000 पे 17,360 रुपे मतलि gross profit बन जाएगा 1447 रुपे अच्छा यहाँ पर बात कर ले थे फाइलर का tax जो है वो 15% है लेकिन यहाँ पर नहीं है जाकात नहीं है withholding tax नहीं है मतलब जो gross profit है वही net profit है उसी तरह बात कर ले थे जनाब non-fाइलर की तो यहाँ पर दिखा दूँ आप लोगों जनाब के वो ही 17.36% है मतलब साल का profit बनना 17,360 रुपे gross profit बनना 1447 रुपे और वो ही इसका net profit होगा 1447 रुपे क्योंकि ना जाकात है नहीं withholding tax है और नहीं income tax है बहबूत की खुसियात में एक जो सबसे बड़ी खुसियात यह शामिल है जनाब आपने आज बहबूत सेविंग सर्टिफिकेट लिया 1280 रुपे के हिसाब से ठीक है तीन मेने बाद क्या होता जनाब 1280 की जगा 1380 रुपे आपको मिलने लग जाता profit rate में इजाफा हो जाता है तो आपने कुछ भी नहीं करना है सर्टिफिकेट आपका सेव रहेगा आटोमेटिक आपका profit rate बढ़ जाएगा बतला आटोमेटिक आपको 1380 रुपे जैसी बढ़ेगा 1380 रुपे उसके एकले महीने तीस दिन के बाद जो आपका profit मिलेगा वो 1380 रुपे के साब से मिलेगा छे मेने बाद profit आओर बढ़े जाता वो 1380 से 1480 रुपे हो जाता आपने फिर कुछ नहीं करना है आपने अकॉंड में पैसे रहने देना है आटोमेटिक ली जो है आपको profit जाए वो 15100 रुपे के साब से मिलना शुरू हो जाएगा ठीक है दूआ गरे छे महीने बाद साल बरबाद और profit बढ़े और ये 18100 रुपे के साब से बहबूत का profit हो जाए आपने फिर कुछ नहीं करना है आपको आटोमेटिक ली जो है वो 18100 रुपे के साब से profit मिलना शुरू हो जाएगा उसके बाद क्या हो जणाब दिर्वर साल के बाज़े वो बहबूत का profit गिनना शुरू हुआ 18100 रुपे से आगया 1200 रुपे भी अब क्या होगा आपको 18100 रुपे के साब से मिलेगा बुक अपने 1200C के साब से किया था उस इसाब्स से मिलेगा या 1200 रुपे के साब से मिलेगा क्योंकि currently profit 1200 हो चुका है आपको profit मिलेगा 1800 रुपे के साब से बैबूत में होता किए आपने 1200C के साब से बुक करवाया उसके बाद 1300C हो गया ठीके 1300 C पे आपके profit पे cap लग गया अब इससे नीचे नहीं आ सकता ठीके फिर profit बढ़ा 1500 हो गया अब 1500 से नीचे आपको profit नहीं मिलेगा profit rate बढ़ गए 1800 हो गया अब 1800 पे आपका profit cap हो चुका उससे उपर तो जा सकता नीचे नहीं आ सकता profit rate 18 पे आपका cap हो गया अब profit rate कम होना शुरू हो गया बारा सो पे आगया लेकिन आपका profit कम नहीं होगा जो कि 1800 पे आपका cap लग चुका है ठीक है अब profit अगर बहबूत का 600 पे भी हो जाए तब भी आपको 1800 पे के हिसाब से profit मिलता रहेगा जब तक maturity नहाजाए मतलब 10 साल के लिए होता है बहबूत जब तक 10 साल पूरे नहाजाए आपको जब तक maturity नहाजाए आपको आपको 1800 पे के ह कि में इस step का advantage किसी account को TDR को saving account को नहीं मिला जो advantage बहबूत को हासिल है तो जब यहाँ पे वीडियो खतम करते हैं बहबूत सेविंग सर्टिफिक का currently profit 1200 CA इस पे आप compound profit भी हासिल कर सकते हैं compound profit के बाद जो आपका gross profit होगा या net profit होगा वो 1447 रुपे के हिसाब से हो जाएगा ठीक है उमीदे वीडियो आप लोग पसंद आई होगी request आप लोग से यही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दे वीडियो को like कर दे वीडियो को share कर दे bell icon को press कर दे ताके daily basis पर जो हम आप लोग लोग वीडियो बना रहे हैं चाहे वो national savings से related हो private bankों से related हो budget जड़ो सरकारी मराजमिन की तनखाओ पैंचैनल ईयो बिया यो वीडियो फरस्ट आप लोग आप लोग मिले और आप लोग जाए जाए जाता फाइदा हासिल कर सके मिलते हैं नेक्स वीडियो मिंशाला तब तक लिए लिए अल्लाह आपिस